दोस्तों, अगर आपने UP scholarship form fill up किया है, किसी भी क्लास के छात्र हैं, सारे छात्रों के लिए, सभी छात्रों ने अपना फॉर्म फिलअप किया, फिलअप करने के बाद यहाँ पर फाइनल सबमिट किया, फाइनल सबमिट के बाद अपना हार्ड कॉपी निकाला, उसमें सारे डॉक्यूमेंट आपने लगाए, इसके बाद अपने कॉलेज में ले जाके जमा कर दिया। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ ज़रूर नोटिस करना है, एक चीज़ ज़रूर देखना है, अगर आप नहीं देखते हैं तो आपका यूपी स्कॉलरशिप नहीं आएगा। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ कि आपका यूपी स्कॉलरशिप नहीं आने वाला। तो ये चीज़ आपको ज़रूर चेक कर लेना है, अगर आप नहीं चेक करते हैं तो आपका यूपी स्कॉलरशिप नहीं आएगा। फाइनल सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर आना है, अपना जो संस्था में जमा करने आवेदन प्रिंट है इस पर आपका ग्रीन टिक होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर जब चेक कर लेते हैं, इसको आपको ऊपर स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको कुछ देखने को नहीं मिलेगा, नीचे यहाँ पर आपका जो नोटिस है यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर आपका फॉर्म यहाँ पर फॉरवर्ड नहीं किया जाता है कॉलेज से, देख सकते हैं स्टेटस आप जब यहाँ पर अपना चेक करेंगे फॉरवर्ड बाय इंस्टीट्यूट, ये आपका यहाँ पर कॉलेज की तरफ से फॉरवर्ड कर दिया गया है। अगर आपको इस प्रकार का मैसेज नहीं आता है, आपने जमा किए हुए काफ़ी दिन हो गए हैं लेकिन आपका यहाँ पर फॉरवर्ड नहीं किया गया है, तो यहाँ पर आपको वेट और करना है। जब तक आपकी लास्ट डेट रहेगी तब तक आपको इसे देखते रहना है। आपका यदि फॉरवर्ड नहीं होता है लास्ट डेट तक, तब यहाँ पर आपको आगे क्या करना है हम आगे इस वीडियो में आपको बताएंगे। दूसरा स्टेटस भी हम आपको दिखाई देते हैं। अगर का यहाँ पर दूसरा जो स्टेटस है यहाँ पर आप देख सकते हैं, दूसरा स्टेटस जब हम क्लिक करते हैं तो स्टेटेड यहाँ पर वेरीफाई बाय इंस्टीट्यूट, वेरी यहाँ पर कॉलेज की तरफ से इनका फॉर्म वेरीफाई तो कर दिया गया है लेकिन आगे अभी फॉरवर्ड नहीं किया गया है। अगर आपको इस प्रकार का मैसेज आता है तो यहाँ पर आगे आपको क्या करना है ये भी हम आपको बताएंगे। इसके बाद हम यहाँ पर दूसरा भी स्टेटस आपको दिखाई देते हैं। यहाँ पर अगर आपको कुछ इस प्रकार से मैसेज आ जाता है जो हम आगे आपको दिखाएंगे, तो यहाँ पर आपका यूपी स्कॉलरशिप नहीं आएगा, बिल्कुल नहीं आएगा। तो यहाँ पर अपना स्टेटस ज़रूर चेक करना है। इसके लिए यहाँ पर हम दूसरा स्टेटस भी दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेटस में अगर आपको पेंडिंग एट इंस्टीट्यूट लेवल, यहाँ पर अगर आपका कॉलेज लेवल पे पेंडिंग पड़ा रहेगा फॉर्म तो आपका यूपी स्कॉलरशिप बिल्कुल नहीं आएगा। तो ये चीज़ आपको कंफर्म करना है, अपना स्टेटस ज़रूर चेक करना है। अगर आपका कॉलेज से वेरीफाई नहीं होगा तब तक आपका यूपी स्कॉलरशिप नहीं आएगा। हंड्रेड परसेंट मैं कहता हूँ कि आपका यूपी स्कॉलरशिप नहीं आएगा। तो यहाँ पर अभी स्कॉलरशिप की वेबसाइट चल रही है, आपकी डेट भी है, ऑनलाइन भी हो रहे हैं, जिस कारण से अभी आप कुछ भी कर भी नहीं सकते हैं। यहाँ पर जैसे ही आपकी यूपी स्कॉलरशिप डेट समाप्त हो जाए, ऑनलाइन होना बंद हो जाए, इसके बाद आपको अपने कॉलेज में ज़रूर पता करना है कि यहाँ पर आप अपना स्टेटस चेक करने के बाद लास्ट डेट के बाद अगर आपका फॉर्म सबमिट यहाँ पर आपका फॉरवर्ड नहीं किया जाता है तो आपके अपने कॉलेज में विजिट करना है।
विजिट करने के बाद वहाँ पर अपना फॉर्म फॉरवर्ड ज़रूर करा लेना है। अगर यहाँ से आप अपना फॉर्म फॉरवर्ड नहीं कराते हैं तब तक यहाँ पर आपको यूपी स्कॉलरशिप का लाभ नहीं मिलने वाला, चाहे आप नाइन्थ के लिए फॉर्म फिलअप किया हो या BA, BSc, BCom, degree, diploma कोई भी कोर्स किया हो, आपने फॉर्म फिलअप किया, सब कुछ डिटेल सही फिलअप किया, कोई गलती नहीं की, लेकिन इसके बाद भी आपका स्कॉलरशिप नहीं आएगा। तो ये चीज़ आपको ज़रूर चेक कर लेना है कि आपका यहाँ पर फॉरवर्ड हुआ कि नहीं हुआ। तो जब आपका फॉरवर्ड हो जाएगा तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जब भी आप स्टेटस नीचे चेक करेंगे तो यहाँ पर फॉरवर्ड बाई इंस्टीट्यूट, यहाँ पर आपका इंस्टीट्यूट की तरफ से फॉरवर्ड कर दिया गया आगे, यहाँ आपका फॉर्म समाज कल्याण के ऑफिस में पहुँचा दिया गया है। अब यहाँ पर आगे की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी आपके स्कॉलरशिप के आने के लिए। तो यहाँ पर आपकी जो डिटेल होंगी वो वेरीफाई की जाएंगी समाज कल्याण ऑफिस में। अगर आपको यहाँ पर फॉरवर्ड नहीं आता है, पेंडिंग आता है, तो यहाँ पर आपको अपना फॉर्म अपने कॉलेज से फॉरवर्ड ज़रूर करा लेना है। ये आपका जब भी आपकी लास्ट डेट होती है उसके आपको तीन दिन तक कॉलेज के पास टाइम होता है। तीन दिनों तक कॉलेज के जो होते हैं, कॉलेज के जो अधिकारी, वे फॉर्म आपके कॉलेज के कंप्यूटर ऑपरेटर वे आपका कॉलेज से फॉर्म फॉरवर्ड करते हैं। उनके पास तीन दिन एक्स्ट्रा समय होता है। जब आपका यहाँ पर फॉर्म होना बंद हो जाएगा, आपका ऑनलाइन फॉर्म जो हो रहा है वो बंद हो जाएगा, तो यहाँ पर वह फॉर्म अपना फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप जैसे ही आपकी लास्ट डेट समाप्त हो जाए तो यहाँ पर आप अपना स्टेटस चेक कर लेंगे। अगर आपको यहाँ पर फॉरवर्ड नहीं होता आपका फॉर्म तो अपने कॉलेज से फॉरवर्ड करा लेना है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड बहुत से अपडेट आपके लिए लाने वाले हैं। आगे जो भी अपडेट दिया जाएगा तो आपको इस चैनल पे ज़रूर मिलेगा, जिसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। जो भी आपका अपडेट आएगा यूपी स्कॉलरशिप से रिलेटेड सारी अपडेट आपको इस चैनल पे मिलने वाली है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।